दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहां क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना ना भूलें जिससे के आप हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन पा सकें आज हम आपको एक ऐसे अनोखे अंडर्ग्राउंड कबरिस्तान के बारे में बताएंगे जिसमें 8000 शवों को ममी बनाकर जिन्दा रखा गया है ये कबरिस्तान कैपूचिन कैटाकॉम के नाम से जाना जाता है जो के इटली के सिसली शहर में स्थित है कैटाकॉम को हिंदी में अंडर्ग्राउंड कबरिस्तान कहते है जो के प्राचीन रोम में बहुतियाद से पाए जाते है लेकिन कैपूचिन कैटाकॉम बाकी कबरिस्तानों से बिलकुल अलग है क्योंकि यहाँ पर शबों को दफनाने की वज़ाए उनकी ममी बनाकर रखाक जाता है यह कबरिस्तान अंदर से बिलकुल एक म्यूजियम की तरह दिखता है यहाँ शबों को रखने के लिए अलग-अलग सेक्शन बने हुए हैं जैसे के महिलाओं का, पुरुशों का, बच्चों का, कुवारी लड़कियों का, संतों का, टीचर्स का, डॉक्टर्स का और सैनिकों का कैपूचिन कैटकॉम में सबसे पहली ममी साल 1599 में बनाई गई थी जो के प्रदर सिल्वेस्ट्रो की थी 1880 में इस कबरिस्तान को अफीशली बन कर दिया गया था लेकिन फिल भी कभी कबार कुछ शव इसमें आ जाया करते थे शुरुवात में कैपूचिन कैटकॉम की स्थापना केवल कैथुलिक संतों के शवों को सरक्षित रखने के लिए की गई थी लेकिन बाद में इस कबरिस्तान में जगा पाना समाजिक रुत्पे की बाद मानी जाने लगी और इसमें संतों के इलावा दूसरे शव भी आने लगे इस कबरिस्तान में शवों को रखने के लिए नियमित रूप से फीस चुकानी पड़ती थी जिससे कि कबरिस्तान की देखरे की जाती थी अगर किसी ममी की फीस आनी बंद हो जाती थी तो उस ममी को वहां से हटा दिया जाता था साल उन्नी सो बीस में इस कबरिस्तान में आखरी ममी बनाई गई जो के रोजालिया लंबाडू नामक बच्ची की थी ये ममी इस कबरिस्तान में रखी गई सबसे खुबसूरत ममी है क्योंकि इस ममी को देखने पर ऐसा लगता ही नहीं कि ये कोई ममी है बलके ऐसा लगता है कि यहां पर कोई प्यारी सी बच्ची सो रही है इसलिए इस ममी को स्लीपिंग ब्यूटी का नाम दिया गया है ये आज तक एक रहसे है कि इस ममी को सुरक्षित रखने के लिए कौन से रसायन का इस्तिमाल किया गया है जिससे कि ये ममी आज भी सुरक्षित है अब कैपुचिन केटाकॉम को टूरिस्ट के लिए खोल दिया गया है और ये इटली का एक प्रमुक आकर्शन बन चुका है ये कबरिस्तान अंदर से जितना डरावना है उत्मा ही डरावना इस तक पहुचने का रास्ता है जो के कई अंधेरी कलियों से होकर गुजरता है जिनकी दिवारों पर ममीस लटकी होती है इसलिए अगर आप यहां जाने की सोचें तो एक बात का ध्यान ज़रूर रखें कि यहां पर कमजोर दिल वालों के लिए जगा नहीं है दोस्तों आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर मुझे फॉलो कर सकते हैं जहां पर आप मुझे परसनली मैसिज भी कर सकते हैं आप अपने विचार हमें कॉमेंट्स के माधियम से जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें हम जल्द ही आप से अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे तब तक के लिए इजासत दीजिए